Good morning friends, welcome to shorthand helpline. Good morning stenography series में आप सभी का स्वागत है, जहां आपको प्रतिदिन मिलता है 80, 90, 100 और 110 शब्द प्रति मिनट के डिक्टेशन। उसके पहले हम हमेशा की तरह दो संपादकीय डिक्टेशन के कठिन वर्ड्स और outlines को देख लेते हैं, जो संपादकीय डिक्टेशंस आपको डिक्टेशन के रूप में दिए जाते हैं। सबसे पहले हिंदुस्तान को देख लेते हैं, क्योंकि 80 शब्द प्रति मिनट में हिंदुस्तान टाइम्स के डिक्टेशन ही बोले जाते हैं। अगर आपकी आउटलाइन और हमारी आउटलाइन मैच नहीं कर रही हो तो घबराने की बात नहीं है, आप अपनी आउटलाइन से डिक्टेशन लिख सकते हैं, हमें बुरा बिल्कुल भी नहीं लगेगा। अयोध्या में तो ये बहुत बार आया है, जब जी एम एस नाइन्टी के अकॉर्डिंग चल रहा था तो भी ये मुद्दा बना हुआ था, तो अभी मैंने बताया भी होगा। तो आप इसे ऐसे बना सकते हैं, अ के लिए डैश और य ध, फिर मे के लिए छोटा सा म बनाते हैं। मंदिर निर्माण के लिए, तो मंदिर के लिए म फिर द में र का आंकड़ा, उसी में हमने निर्माण जोड़ दिया और के लिए का जो रूल बताया था Steno Helpline पर वहीं पे अप्लाई कर देंगे। सर्वोच्च न्यायालय, सर्वोच्च के लिए श व और च, च को थोड़ा सा बड़ा करेंगे और न से कट करेंगे, या तो आप स र लिखे डायरेक्ट, वो भी लिख सकते हैं, ये भी लिख सकते हैं। प्रक्रिया के तहत, तो प्रक्रिया लिखेंगे और के तहत का रूल जो हमने बताया था Steno Helpline पर वो अप्लाई कर देंगे। के तहत और के आधार पर में डिफरेंस ये है कि के तहत छोटा बनता है और के आधार पर थोड़ा बड़ा बनता है। विशेष महत्व है, विशेष की फिक्स आउटलाइन, महत्व के फिक्स आउटलाइन और इन दोनों को जोड़ करके है का आंकड़ा लगा देंगे। विधानसभा चुनाव, विधानसभा के फिक्स आउटलाइन च से कट कर देंगे। दिशा निर्देश के तहत, तो कूट वाला जो रूल होता है दिशा और न से कट करेंगे निर्देश और के तहत का रूल अप्लाई कर देंगे। सुनिश्चित रखना होगा, तो सुनिश्चित के फिक्स आउटलाइन और रखना होगा अलग लिख देंगे। ये आउटलाइन जो है ना 80, 90 और 100 को ध्यान में रखते हुए बनाई जा रही है। अगर आप ज़्यादा की स्पीड के लिखते हैं यानी 120, 140, 150, तो ये आउटलाइन आपके काम नहीं आएगी, क्योंकि उसके लिए हम अलग आउटलाइन बनाते हैं केवल रिपोर्टर के लिए। तो अगर आप चाहें तो रिपोर्टर के की सीरीज ज्वाइन कर सकते हैं अगर चाहें तो। नेक्स्ट है भावना के अनुरूप, तो भावना के अनुरूप का रूल बताया था हमने Steno Helpline पर, स्टेनो स्पीडी रूल्स पर, वो यहाँ पे अप्लाई कर दिया। भव्य मस्जिद, तो भव्य लिखा हमने, मस्जिद इसमें जोड़ दिया। सांप्रदायिक, तो शाम श में श फिर म फिर प में र का आंकड़ा द य को छोटा करेंगे क जुड़ जाएगा। सद्भाव की तो फिक्स आउटलाइन है ही। तो ये तो रहा हिंदुस्तान टाइम्स। अब हम बढ़ते हैं दैनिक जागरण की तरफ। और एक बात, वीडियो को लाइक करना तो बिल्कुल भी मत भूलिए, क्योंकि लाइक्स व्यूज़ तो आ रहे हैं, ठीक है, लिख रहे हैं आप लोग, आई I mean mean, पता चल रहा है कि थोड़ा सा बेनिफिट हो रहा है इससे आपको, लेकिन जब भी लाइक्स देखो तो बहुत कम रहते हैं। पता नहीं शायद आप लोगों को लिखना अच्छा लगता हो, लाइक करना ना अच्छा लगता हो। खैर कोई बात नहीं, लाइक करना या ना करना ये तो आपके ऊपर है, लेकिन हम तो डिक्टेशन देते रहेंगे।
राम मंदिर निर्माण के लिए, तो राम मंदिर हमने लिखा, निर्माण उसमें जोड़ दिया और के लिए का रूल अप्लाई कर दिया। स्वायत्त ट्रस्ट, स्वायत्त स्व का आंकड़ा लगा के भी बना सकते हैं और फिर श फिर व भी लिख करके बना सकते हैं। तो दोनों लिखा है, आपको जो सुटेबल लगे। आप फिर स्वायत्त लिख के बगल में ट भी लिख सकते हैं, तो वो भी आ, समझ में आ सकता है। दलित समाज, तो दलित और समाज की फिक्स आउटलाइन यानी शब्द चिन्ह इसमें जोड़ देंगे। आश्चर्यजनक, आश्चर्यजनक के ये फिक्स आउटलाइन है, दो तरीके से इसकी आउटलाइन बनती है। तो पहला वाला मैंने बनाया है। और जनक, जनक का उपसर्ग प्रत्यय आपको पता होगा, अगर आपने ऋषिलाल या गया प्रसाद दोनों एक ही बुक है पढ़ा होगा तो, और है कि का आंकड़ा इसमें लगा दिया है। सुप्रीम कोर्ट, सुप्रीम कोर्ट में बहुत बार बताती आई हूँ कि दो तीन प्रकार से बनते हैं, तो पहले वाला ही मैंने बताया, दोनों नहीं बताया क्योंकि आपको याद हो गया होगा। राष्ट्रीय आकांक्षा, तो राष्ट्र, तो राष्ट्र मैंने बताया था, र श ट लिखेंगे ना कि हम पूरा रूल अप्लाई करेंगे इसमें। और आकांक्षा की भी फिक्स आउटलाइन, और आकांक्षा यहाँ आपको बिंदी दिख रहा होगा वो गलती से लग गया, तो आप लोग माइंड मत करिएगा, क्योंकि क्या होता है ना कभी कभी ऐसा होता है, मैं बोलती भी हूँ लेकिन फिर भी आप लोग कमेंट में कहते हैं यार ये ऐसे बन गया वो ऐसे बन गया, अरे हमें पता है वैसे बन गया, लेकिन क्या होता है ना जल्दी जल्दी में थोड़ा सा इधर से उधर हो जाता है। तो आप लोग अपना तो सही कर सकते हैं ना, दूसरों में कमियां ढूंढने से अच्छा है कि आप अपना कमियों को सुधारें, क्योंकि प्रैक्टिस आपको करनी है हमें नहीं। सुनिश्चित करना है कि, तो सुनिश्चित और करना है कि इसमें जोड़ दिया। जनमानस के लिए ज, ज केवल लिखा और मानस लिख दिया। भाजपा और फेसबुक एक तरह से होता है, तो भाजपा को थोड़ा सा ऊपर लिखते हैं और फेसबुक को थोड़ा सा नीचे लिखते हैं ताकि वो समझ में आए। विवादित स्थल, तो विवादित और स्थल डैश लगाकर स्थल लिख दिया। तो अब यहाँ पे लिखा है सिक्स न्यू डिक्टेशंस डेली, तो आप कहाँ से नया डिक्टेशन मिलेगा आपको? तो अगर आप हमारे हैप्पी स्टेनोग्राफी की मेंबरशिप लेते हैं राजस्थान की तैयारी के लिए, तो आपको डेली न्यू सिक्स डिक्टेशन मिलेगा, तो आप उसे ज़रूर ज्वाइन करें। और अगर आप रिपोर्टर की तैयारी कर रहे हैं तो आपको राजस्थान के डिक्टेशन यानी छः तो मिलेंगे, इसके अलावा रिपोर्टर के 140, 150, 160 शब्द प्रति मिनट के डिक्टेशन भी मिलेंगे, और इसके अलावा S S C, D S S B के भी डिक्टेशन मिलते हैं, मिलेंगे सारे, यानी टोटल बहुत सारे दस डिक्टेशन लगभग आपको न्यू मिलेंगे रिपोर्टर वाली सीरीज में। और पहली वाली जो सीरीज है राजस्थान, उसमें आपको छः डिक्टेशन डेली मिलेंगे, और वो भी स्पेशल पर्पज़ होगा, राजस्थान स्टेनो पर फोकस्ड होगा, ताकि उसी के हिसाब से आपको डिक्टेशन दिए जाते हैं ताकि आपकी तैयारी बेहतर हो सके और आपकी जल्दी से जल्दी जॉब लग सके राजस्थान में। डिक्टेशन नंबर 210 से स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले 80 में मिलेगा हिंदुस्तान, 90 जागरण, 100 हिंदुस्तान और 110 जागरण। तो चलिए स्टार्ट करते हैं 80 शब्द प्रति मिनट डिक्टेशन। डिक्टेशन लिखने से पहले वीडियो को लाइक ज़रूर करें। स्टार्ट होगा फोर सेकेंड बाद।
स्टार्ट। अयोध्या में मंदिर निर्माण के लिए ट्रस्ट की घोषणा न केवल स्वागत योग्य है, बल्कि एक तरह से सबक भी है। सर्वोच्च न्यायालय के आदेश और निर्देशित प्रक्रिया के तहत मंदिर निर्माण की दिशा में कदम दर कदम शांतिपूर्वक बढ़ने का अपना विशेष महत्व है। बुधवार को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी द्वारा संसद में की गई श्री राम जन्मभूमि तीर्थ क्षेत्र ट्रस्ट की घोषणा का सभी को इंतजार था। इस फैसले को लोग भले ही दिल्ली के विधानसभा चुनाव से जोड़कर देखेंगे, लेकिन वास्तव में यह घोषणा न्यायालय के दिशा निर्देशों के तहत ही हो रही है। 9 नवंबर 2019 को सर्वोच्च न्यायालय ने अयोध्या मामले में अपना अंतिम फैसला सुनाया था। फैसले के तहत तीन महीने में केंद्र सरकार को मंदिर निर्माण के लिए ट्रस्ट की स्थापना करनी थी। चूँकि मियाद पूरी होने जा रही है, इसलिए प्रधानमंत्री की ताज़ा घोषणा के वैधानिक महत्व को समझा जा सकता है। ट्रस्ट का गठन जरूरी है ताकि उसके अधीन मंदिर का निर्माण शुरू हो। अब ट्रस्ट के सदस्यों का चयन जितनी जल्दी होगा उतना ही अच्छा होगा। ट्रस्ट गठन से मंदिर निर्माण की राजनीति पर भी लगाम लगेगी। यह अच्छी बात है कि उच्चतम न्यायालय के फैसले के बाद लगातार सद्भाव बना रहा है और आगे भी सरकार को सुनिश्चित रखना होगा कि अनुचित लाभ कोई न ले। बुधवार को संसद में प्रधानमंत्री ने भी सबको साथ लेकर चलने के अपने संकल्प को जिस तरह से दोहराया है, उन्हें उसी धारा में आगे का सफर तय करना चाहिए। 9 नवंबर।
के फैसले के बाद प्रधानमंत्री ने कहा था कि यह किसी की जीत या हार नहीं है। इसी भावना के अनुरूप मंदिर निर्माण होना चाहिए। देश इतिहास लिख रहा है तो यह सुनिश्चित करना चाहिए कि निर्माण की बुनियाद में किसी तरह की राजनीति, वैमनस्य और सांप्रदायिकता का लेश मात्र भी न हो। प्रधानमंत्री की घोषणा के साथ ही यह भी स्पष्ट हो गया है कि पंद्रह सदस्यीय ट्रस्ट में एक दलित सदस्य भी होगा। वाकई ट्रस्ट में हर समुदाय और जाति के ऐसे विशेषज्ञों व संतों को चुना जाना चाहिए जिनकी ईमानदारी व राम भाव के प्रति निष्ठा प्रश्नों से परे हो। साथ ही यह भी देखना चाहिए कि ट्रस्ट में किसी खास समूह, अखाड़े या मठ या संप्रदाय का वर्चस्व न रहे। मंदिर वही लोग बनाएं जो हृदय में राम भाव रखते हों। श्री राम जन्मभूमि तीर्थ क्षेत्र को एक ऐसा अन्न क्षेत्र भी घोषित करना चाहिए ताकि राम के दरबार से किसी जाति, धर्म, संप्रदाय का कोई भी व्यक्ति बिना प्रसाद न लौटे। सरकार को कम और ट्रस्ट को ज़्यादा सचेत रहना होगा कि राजनीति की कोई गुंजाइश न रहे। भारत में लिया गया यह फैसला इतना बड़ा है कि पूरी दुनिया भारत की ओर देख रही है। दुनिया यह देखना चाहती है कि जिस राम के लिए लंबा संघर्ष चला, उस राम को यहाँ के लोग वस्तुतः कितना मानते हैं। अतः जितने।
प्रेम से मंदिर निर्माण हो, उतने ही लगाव से मस्जिद बनाई जाए। जिस सद्भाव की उम्मीद मंदिर ट्रस्ट से रहेगी, वही भाव लोग उस वक्फ बोर्ड में भी देखना चाहेंगे जिसे अयोध्या में भव्य मस्जिद का निर्माण करना है। स्वयं प्रधानमंत्री द्वारा ट्रस्ट की घोषणा भी एक अच्छा संकेत है कि वह अपने स्तर पर इस मामले को सीधे देख रहे हैं। भारत इस समय ऐसे दौर में है जब हम रत्ती भर भी सांप्रदायिक गलती नहीं कर सकते। अस्सी शब्द प्रति मिनट डिक्टेशन समाप्त हुआ। अब बारी है नब्बे शब्द प्रति मिनट के डिक्टेशन की। अगर आप ऐसे ही अस्सी अस्सी, नब्बे, सौ डिक्टेशन प्रतिदिन लिखना चाहते हैं ना, तो हम दो डिक्टेशन के अलावा तो यूट्यूब पे अपलोड नहीं कर सकते। या फिर पेपर लिखना चाहते हैं, पेपर के डिक्टेशन जैसे कि यूके, APS एंड राजस्थान के पिछले एग्ज़ाम के पेपर, या फिर कोई भी डिक्टेशन लिखना चाहते हैं तो आप हमारे हैप्पी स्टेनोग्राफी को ज्वाइन करें कि हम यूट्यूब पे बहुत सारे वीडियोस नहीं अपलोड कर सकते। और ये जो चैनल है वो editorial के है, लिए है, तो हम editorial के अलावा कोई और डिक्टेशन अपलोड नहीं कर सकते। और रही बात Steno Helpline की, तो वहाँ पे हम वीडियो अपलोड करते रहते हैं। और अगर डेली डिक्टेशन लिखना चाहते हैं तो प्लीज़ हैप्पी स्टेनोग्राफी ज्वाइन करें, अदरवाइज संपादकीय डिक्टेशन ही लिखें। स्टार्ट करते हैं नब्बे शब्द प्रति मिनट। स्टार्ट होगा थ्री सेकेंड बाद। स्टार्ट। अयोध्या में राम मंदिर निर्माण के लिए एक स्वायत्त ट्रस्ट के गठन की घोषणा के साथ ही वह प्रतीक्षा पूरी हुई जो सुप्रीम कोर्ट के फैसले के बाद से ही की जा रही थी। संसद में प्रधानमंत्री की ओर से श्री राम जन्मभूमि तीर्थ क्षेत्र ट्रस्ट के गठन की घोषणा किए जाने के बाद गृह मंत्री अमित शाह ने स्पष्ट किया कि इसमें पंद्रह ट्रस्टी होंगे, जिसमें एक दलित समाज से होगा। यह आश्चर्यजनक है कि कुछ दलों ने प्रधानमंत्री की घोषणा पर इस बहाने आपत्ति जताई कि इसके माध्यम से दिल्ली में चुनावी लाभ लेने की कोशिश की गई है। यह विरोध के नाम पर विरोध जताने के अतिरिक्त और कुछ नहीं।
एक तो सुप्रीम कोर्ट ने अपने फैसले में यह निर्देशित किया था कि तीन माह के अंदर यानी 9 फरवरी के पहले सरकार को राम मंदिर निर्माण के लिए ट्रस्ट का गठन कर देना चाहिए और दूसरे, कम से कम अब तो विपक्षी दलों को यह समझ आ जाना चाहिए कि अयोध्या में मंदिर निर्माण की पहल राजनीति या चुनावी प्रश्न नहीं था। यह तो राष्ट्रीय आकांक्षा थी कि अयोध्या में राम के नाम का मंदिर बने। यह अच्छा हुआ कि इस आकांक्षा की न केवल अनदेखी की गई, बल्कि उसका उपहास भी उड़ाया गया। चूँकि श्री राम जन्मभूमि ट्रस्ट अयोध्या में राम मंदिर के निर्माण और उससे संबंधित विषयों पर निर्णय लेने के लिए पूर्ण रूप से स्वतंत्र होगा, इसलिए यह भी स्पष्ट है कि मंदिर निर्माण में सरकार की कहीं कोई भूमिका नहीं होगी। यही उचित भी है। वैसे भी भाजपा प्रारंभ से यही कहती रही है कि उसका काम अयोध्या में मंदिर निर्माण करना नहीं, बल्कि यह सुनिश्चित करना है कि वहाँ ऐसा हो। दुर्भाग्य से भाजपा जब जब यह कहती थी कि अयोध्या में राम मंदिर बनना चाहिए, तब तब विपक्ष की ओर से उस पर निशाना साधा जाता था। अंततः एक ऐसी स्थिति बनी कि करीब करीब सभी दल यह कहने को विवश हुए कि अयोध्या में राम के नाम का मंदिर बनने पर उन्हें आपत्ति नहीं। इस स्थिति का निर्माण इसलिए हुआ क्योंकि जनमानस की आस्था के साथ ही हर तरह के साक्ष्य भी यह इंगित कर रहे थे कि जिसे विवादित स्थल कहा जाता था, वही राम का जन्म स्थान है। अंततः सुप्रीम कोर्ट भी इसी निष्कर्ष पर पहुँचा। अब जब अयोध्या में राम मंदिर निर्माण का मार्ग प्रशस्त हो गया है, तब अपेक्षित केवल यही नहीं कि वहाँ एक भव्य मंदिर निर्मित हो, बल्कि इसकी भी है कि वह राष्ट्रीय एकता, अखंडता और समरसता के साथ उन मूल्यों का प्रसार करे जिनके लिए भगवान राम जाने जाते हैं। नब्बे शब्द प्रति मिनट डिक्टेशन समाप्त हुआ। अब बारी है सौ शब्द प्रति मिनट की डिक्टेशन की। स्टार्ट होगा फोर सेकेंड बाद। स्टार्ट। अयोध्या में मंदिर निर्माण के लिए ट्रस्ट की घोषणा न केवल स्वागत योग्य है, बल्कि एक तरह से सबक भी है। सर्वोच्च न्यायालय के आदेश और निर्देशित प्रक्रिया के तहत मंदिर निर्माण की दिशा में कदम दर कदम शांतिपूर्वक बढ़ने का अपना विशेष महत्व है। बुधवार को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी द्वारा संसद में की गई श्री राम जन्मभूमि तीर्थ क्षेत्र ट्रस्ट की घोषणा का सभी को इंतजार था। इस फैसले को लोग भले ही दिल्ली के विधानसभा चुनाव से जोड़कर देखेंगे, लेकिन वास्तव में यह घोषणा न्यायालय के दिशा निर्देशों के तहत ही हो रही थी। 9 नवंबर 2019 को सर्वोच्च न्यायालय ने अयोध्या मामले में अपना अंतिम फैसला सुनाया था। फैसले के तहत तीन महीने में केंद्र सरकार को मंदिर निर्माण के लिए ट्रस्ट की स्थापना करनी थी। चूँकि मियाद पूरी होने जा रही है, इसलिए प्रधानमंत्री की ताज़ा घोषणा के वैधानिक महत्व को समझा जा सकता है। ट्रस्ट का गठन जरूरी है ताकि उसके अधीन मंदिर का निर्माण शुरू हो। अब ट्रस्ट के सदस्यों का चयन जितनी जल्दी होगा उतना ही अच्छा होगा। ट्रस्ट गठन से मंदिर निर्माण की राजनीति पर भी लगाम लगेगी। यह अच्छी बात है कि उच्चतम न्यायालय के फैसले के बाद लगातार सद्भाव बना रहा है और आगे भी सरकार को सुनिश्चित रखना होगा कि अनुचित लाभ कोई न ले सके। बुधवार को संसद में प्रधानमंत्री ने भी सबको साथ लेकर चलने के अपने संकल्प को जिस तरह से दोहराया है, उन्हें उसी धारा में आगे का सफर तय करना चाहिए। 9 नवंबर के फैसले के बाद प्रधानमंत्री ने कहा था कि यह किसी की जीत या हार नहीं है। इसी भावना के अनुरूप मंदिर निर्माण होना चाहिए। देश इतिहास लिख रहा है तो यह सुनिश्चित करना होगा कि निर्माण की बुनियाद में किसी तरह की राजनीति, वैमनस्य और सांप्रदायिकता का लेश मात्र भी न हो। प्रधानमंत्री की घोषणा के साथ ही यह भी स्पष्ट हो गया है कि 15 सदस्यीय ट्रस्ट में एक दलित सदस्य भी होगा। वाकई ट्रस्ट में हर समुदाय और जाति के ऐसे विशेषज्ञों व संतों को चुना जाना चाहिए जिनकी ईमानदारी व राम भाव के प्रति निष्ठा प्रश्नों से परे हो। साथ ही यह भी देखना चाहिए कि ट्रस्ट में किसी खास समूह, अखाड़े या मठ या संप्रदाय का वर्चस्व न रहे। मंदिर वही लोग बनाएं जो हृदय में राम भाव रखते हों। श्री राम जन्मभूमि तीर्थ क्षेत्र को एक ऐसा अन्न क्षेत्र भी घोषित करना चाहिए ताकि राम के दरबार से किसी जाति, धर्म, संप्रदाय का कोई भी व्यक्ति बिना प्रसाद न लौटे। सरकार को कम और ट्रस्ट को ज़्यादा सचेत रहना होगा कि राजनीति की कोई गुंजाइश न रहे। भारत में लिया गया यह फैसला इतना बड़ा है कि पूरी दुनिया भारत की ओर देख रही है। दुनिया यह देखना चाहती है कि जिस राम के लिए लंबा संघर्ष चला, उस राम को यहाँ के लोग वस्तुतः कितना मानते हैं। अतः जितने प्रेम से मंदिर निर्माण हो, उतने ही लगाव से मस्जिद बनाई जाए। जिस सद्भाव की उम्मीद मंदिर ट्रस्ट से रहेगी, वही भाव लोग उस वक्फ बोर्ड में भी देखना चाहेंगे जिसे अयोध्या में भव्य मस्जिद का निर्माण करना है। स्वयं प्रधानमंत्री द्वारा ट्रस्ट की घोषणा भी एक अच्छा संकेत है कि वह अपने स्तर पर इस मामले को सीधे देख रहे हैं। भारत इस समय ऐसे दौर में है जब हम रत्ती भर भी सांप्रदायिक गलती कर नहीं सकते।
सौ शब्द प्रति मिनट डिक्टेशन समाप्त हो। अब बारी है अंतिम डिक्टेशन जो कि है 110 शब्द प्रति मिनट की। अगर आप 100 शब्द प्रति मिनट के 10 मिनट तक डिक्टेशन लिखना चाहते हैं, यानी डीएसएसबी या एसएससी की तैयारी कर रहे हैं, तो आप हमारे हैप्पी स्टेनोग्राफी को जरूर ज्वाइन करें। और इसके अलावा आप रिपोर्टर के भी डिक्टेशन प्राप्त कर लेंगे 140, 50 और 60, 160 शब्द प्रति मिनट। चलिए स्टार्ट करते हैं 110। वीडियो को लाइक करना बिल्कुल भी ना भूलें। स्टार्ट। अयोध्या में राम मंदिर निर्माण के लिए एक स्वायत्त ट्रस्ट के गठन की घोषणा के साथ ही वह प्रतीक्षा पूरी हुई जो सुप्रीम कोर्ट के फैसले के बाद से ही की जा रही थी। संसद में प्रधानमंत्री की ओर से श्री राम जन्मभूमि तीर्थ क्षेत्र ट्रस्ट के गठन की घोषणा किए जाने के बाद गृह मंत्री अमित शाह ने स्पष्ट किया कि इसमें पंद्रह ट्रस्टी होंगे, जिसमें एक दलित समाज से होगा। यह आश्चर्यजनक है कि कुछ दलों ने प्रधानमंत्री की घोषणा पर इस बहाने आपत्ति जताई कि इसके माध्यम से दिल्ली में चुनावी लाभ लेने की कोशिश की गई है। यह विरोध के नाम पर विरोध जताने के अतिरिक्त और कुछ नहीं। एक तो सुप्रीम कोर्ट ने अपने फैसले में यह निर्देशित किया था कि तीन माह के अंदर यानी 9 फरवरी के पहले सरकार को राम मंदिर निर्माण के लिए ट्रस्ट का गठन कर देना चाहिए और दूसरे, कम से कम अब तो विपक्षी दलों को यह समझ आ जाना चाहिए कि अयोध्या में मंदिर निर्माण की पहल राजनीति या चुनावी प्रश्न नहीं था, यह तो राष्ट्रीय आकांक्षा थी कि अयोध्या में राम के नाम का मंदिर बने। यह अच्छा नहीं हुआ कि इस आकांक्षा की न केवल अनदेखी की गई बल्कि उसका उपहास भी उड़ाया गया। चूँकि श्री राम जन्मभूमि तीर्थ ट्रस्ट अयोध्या में राम मंदिर के निर्माण और उससे संबंधित विषयों पर निर्णय लेने के लिए पूर्ण रूप से स्वतंत्र होगा, इसलिए यह भी स्पष्ट है कि मंदिर निर्माण में सरकार की कहीं कोई भूमिका नहीं होगी। यही उचित भी है। वैसे भी भाजपा प्रारंभ से यही कहती रही कि उसका काम अयोध्या में मंदिर निर्माण करना नहीं, बल्कि यह सुनिश्चित करना है कि ऐसा हो।
दुर्भाग्य से भाजपा जब जब यह कहती थी कि अयोध्या में राम मंदिर बनना चाहिए, तब तब विपक्ष की ओर से उस पर निशाना साधा जाता था। अंततः एक ऐसी स्थिति बनी कि करीब करीब सभी दल यह कहने को विवश हुए कि अयोध्या में राम के नाम का मंदिर बनने पर उन्हें आपत्ति नहीं। इस स्थिति का निर्माण इसलिए हुआ क्योंकि जनमानस की आस्था के साथ ही हर तरह के साक्ष्य भी यह इंगित कर रहे थे कि जिसे विवादित स्थल कहा जाता था, वही राम का जन्म स्थान है। अंततः सुप्रीम कोर्ट भी इसी निष्कर्ष पर पहुंचा। अब जब अयोध्या में राम मंदिर निर्माण का मार्ग प्रशस्त हो गया है, तब अपेक्षित केवल यही नहीं है कि वहाँ एक भव्य मंदिर निर्मित हो, बल्कि इसकी भी है कि वह राष्ट्रीय एकता, अखंडता और समरसता के साथ उन मूल्यों का प्रसार करे जिनके लिए भगवान राम जाने जाते हैं।
अंतिम डिक्टेशन भी समाप्त हुआ। ऐसे ही प्रतिदिन आपको डिक्टेशन मिलता रहे, इसके लिए प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बगल में जो नोटिफिकेशन बेल आइकन है उसे दबाना ना भूलें। और रही बात आउटलाइन की, तो हमने Telegram पे आउटलाइन का ग्रुप बनाया है, तो आप उसे ज्वाइन कर सकते हैं। लिंक दी गई होगी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में। और अगर आप हमारे चैनल से, Telegram ग्रुप से जुड़ना चाहते हैं, जो चैनल का Telegram ग्रुप है Steno Helpline या shorthand helpline, तो आप डायरेक्टली सर्च करिए Telegram पे shorthand helpline या Steno Helpline, आप डायरेक्ट जुड़ सकते हैं। और WhatsApp ग्रुप अगर फुल बता भी रहा होगा तो आप Telegram से जुड़ सकते हैं, क्योंकि इससे ज़्यादा हम WhatsApp ग्रुप नहीं बना सकते, बहुत ज़्यादा WhatsApp ग्रुप बन चुके हैं। अगर कोई लेफ्ट करता है तो आप जुड़ सकते हैं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।